हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में लेके आए हैं बहुत ही यूनिक सी recipe. तो आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी और बहुत ही spicy सी चटनी। इस चटनी के आगे सारी चटनियाँ फेल है। इसके आगे मूंगफली हुआ या नारियल या चने या मतलब हम बता रहे हैं ना, बाकी भी जितनी चटनियाँ होती हैं सब फेल हुआ है। इस चटनी को आप बना के हफ्तों स्टोर करके रख सकते हैं और फुल एंजॉय करके खा सकते हैं। ये बच्चे बड़े सभी ही इसको बड़े मतलब कि चाव से खाते हैं। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले लेना है हमें सिंगाड़े। तो यहाँ पर हमने ग्रीन कलर वाले सिंगाड़े लिए हैं, जो कच्चे सिंगाड़े मतलब कि सॉफ्ट होते हैं, जिसके छिलके बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, वही वाले हमें यहाँ पे सिंगाड़े लेने हैं। हार्ड वाले सिंगाड़े नहीं लेने हैं, एकदम जिसके छिलके सॉफ्ट हो, आसानी से निकल जाए, तो वही वाले हम यहाँ पे सिंगाड़े लेंगे और इसके हम सारे पहले छिलके उतार लेंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं सिंगाड़े के छिलके की चटनी। तो पहले हम सारे सिंगाड़ों को इस तरह से छिलके उतार लेंगे। आप कई बार मतलब कि सिंगाड़े के हलवा खाए होंगे, सिंगाड़े की मतलब कि सब्जी भी खाए होंगे, बहुत recipe खाए होंगे, लेकिन आज हम सिंगाड़े के छिलके से बनाने वाले हैं चटनी। तो पहले यहाँ पर सारे सिंगाड़ों के हम छिलके उतार लेंगे और ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि हमें एकदम सॉफ्ट वाले सिंगाड़े यहाँ पे लेने हैं। तो यहाँ पर हमने सारे छिलके उतार लेने लिया है। अब इसको हम रखेंगे बॉईल होने के लिए। तो गैस पे हमने रख दिया है एक बर्तन और इसमें हम डाल देंगे एक गिलास पानी। एक गिलास पानी डालने के बाद अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जितने भी हम सिंगाड़े के छिलके रखे हैं उसे हम पानी में डाल देंगे और इसको कवर करके हम 10 से 15 तक मीडियम फ्लेम पर इसको बॉईल करेंगे कि ये अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो यहाँ पर इसको बॉईल करते हुए 12 से 13 मिनट हो गया है। तो अब इसे हमें क्या करना है, अब इसको हम छान के रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। तो इसको मैंने एक छन्नी वाले बर्तन में इस तरह से छान दिया है ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है निकल जाए, और रख देंगे थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। अब इन सबको हमें क्या करना है, मिक्सर जार में डाल के, या तो आपके पास बड़े वाले लोहे वाले खलबट्टे होते हैं ना, उसमें डाल के इसको कूट लीजिए। तो यहाँ पर हमने ले लिया है मिक्सर जार और इसी में हम डाल देंगे सिंगाड़े के छिलके। ये क्या होगा कि जब सॉफ्ट मतलब कि एकदम से ठंडा हो जाएगा तो अच्छे से नहीं पीस पाता है, तो इसलिए जब हल्का हल्का नॉर्मल मतलब गर्म होना तभी आप इसको पीस लीजिए। अब इसे हम मिक्सर जार में डाल के इसको हम खूब अच्छी तरह से यहाँ पर पीसने वाले हैं। इस तरह से एकदम मतलब पानी यहाँ पर हमें एकदम नहीं डालना है। मिक्सर को ऑन ऑफ करते हुए हम इसको इस तरह एकदम मतलब कि इसको हम पीस लेंगे। इसको पीसने में थोड़ी सी दिक्कत आती है तो इसलिए हम इसको ऑन ऑफ करके पीसेंगे, इसको चला चला के अच्छी तरह से। इसमें हमें पानी नहीं डालना है। अगर आपके पास सिलबट्टे हैं तो उस पर आप पीस लीजिए, बहुत ही अच्छी तरह से ये पीस के रेडी हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने जितने भी सिंगाड़े के छिलके थे उसको मैंने मिक्सर जार में डाल के पीस लिया कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे कुछ चीज़ें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, इसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर। तो अगर आपके पास आम के अचार हो ना, उसके भी मसाले यहाँ पर डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमने डाल दिया है डेढ़ से दो चम्मच के करीब सरसों का तेल। अब इन सब चीज़ों को हमें खूब अच्छी तरह से कर लेना है मिक्स। बस इतनी सी ही चीज़ों में हम ये बहुत ही टेस्टी सी चटनी बना के तैयार कर लेंगे। कोई विश्वास ही नहीं मानने वाला है कि हम इसको सिंगाड़े के छिलके से बना के रेडी किए हैं। ये इतना टेस्टी बनने वाला है। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद क्या करेंगे कि अब इसको हम एक बार बीच में टेस्ट भी कर लेंगे कि इसमें नमक कैसा है। तो यहाँ पर मैंने इसको एक बार चेक कर लिया तो इसमें यहाँ पर थोड़ा सा नमक हल्का लग रहा था तो मैंने वापस से थोड़ा सा यहाँ पर नमक डाल दिया है। फिर नमक डालने के बाद इसको हम फिर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी super duper tasty spicy chatny हमारी बनके हो गई है रेडी। इस चटनी को मतलब कि बच्चे भी बड़े चाव से खाते हैं। इसको आप दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको अच्छे से स्टोर करके हफ्तों मतलब कि स्टोर करके आप रख सकते हैं और इसको खा सकते हैं। तो इसको बनाइए एक बार ज़रूर आप लोग और अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ शेयर करिए कि आपको ये चटनी की recipe कैसी लगी। इस चटनी को बना के आप एक कांच वाले बॉटल में भर के मतलब कि हफ्तों स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने इसको एक जेम वाली बोतल ले ले रखी थी, उसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया और फिर इसके बाद जो मैंने इसमें सारी चटनी भर के रख दिया। चटनी जब हम बोतल या किसी चीज़ में रखेंगे ना तो ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे ऑयल ताकि हमारी चटनी जल्दी ख़राब ना हो। तो अगर आपको हमारी ये चटनी की recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलिए। और हो सके तो आप इसको अपने फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स ग्रुप्स में शेयर करिए। आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.